बूझो बूझो मेरा नाम है ये थोड़ी अक्ल का काम। सोच रहे हो क्या ये बात, कहाँ से आई ये आवाज़, कौन है ये? बोलो कौन है ये? ना है हमको दिखती, ना जाने ये कैसी लगती, क्या ये जिन है या कोई भूत या किसी नटखट की करतूत। बात बड़ी है सीधी सीधी, मैं हूँ आपकी संपर्क दीदी।
ज्यामिति। इस वीडियो में हम देखेंगे पिछली कक्षा में सिखाए गए ज्यामितीय आकारों की अवधारणा को दोहराना, समतल और वक्रतल आकृतियों को पहचानना, बिंदु, रेखा, रेखाखंड और किरण को बनाकर उनकी परिभाषा समझाना, तीन प्रकार के कोण बनाकर उनकी परिभाषा समझाना और वृत्त बनाना तथा वृत्त के केंद्र, त्रिज्या तथा व्यास की परिभाषा समझाना। चलिए अब इसे विस्तार में समझते हैं। कक्षा चार में आने से पूर्व बच्चे तरह-तरह के आकारों के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी तो रखते होंगे, परंतु इस कक्षा से हम इन आकारों के अध्ययन को एक नए नाम से जानेंगे। इस नए नाम को कहते हैं ज्यामिति। गणित की इस शाखा में बिंदुओं, रेखाओं, वक्रों, समतलों इत्यादि का अध्ययन होता है। अभी तक जो आकार सिखाए गए हैं वो हैं वर्ग, आयत, त्रिभुज और वृत्त। अब वर्ग के बारे में हम अभी तक क्या जानते हैं? वर्ग एक चार भुजाओं वाली आकृति है। वर्ग की चारों भुजाएँ बराबर होती हैं। और आयत कैसा होता है? आयत कुछ-कुछ वर्ग जैसा ही होता है, बस आयत की चारों भुजाएँ बराबर नहीं होती, उसकी केवल आमने-सामने वाली दोनों भुजाएँ बराबर होती हैं। त्रिभुज के तो नाम से ही पता चल रहा है कि यह एक तीन भुजाओं वाली आकृति है। और वृत्त एक गोल आकार वाली आकृति को कहते हैं। आप जानते हैं ना कि माँ जो रोटी बनाती है वो तो गोल होती है, पर माँ जो लड्डू बनाती है, ओहो, मुँह में पानी आ गया। लड्डू भी तो गोल होता है ना।
पर लड्डू या एक गेंद ही ले लीजिए, ये सब गोल हैं और लुढ़क भी सकते हैं। क्यों? क्योंकि इनका तला गोल होता है, वक्र आकार का ही होता है, इसलिए इन्हें हम वक्रतल आकार कहते हैं। रोटी का तला चपटा या हर जगह से समान होता है, होता है ना? हम रोटी को एक के ऊपर एक रख सकते हैं, ऐसे आकारों को हम समतल कहते हैं। अब गेंद है, गिलास है, बेलन है, इन्हें हम लिटाकर लुढ़का सकते हैं, एक के ऊपर एक नहीं रख सकते। पर किताबें हैं, ईंटें हैं, रोटियां हैं, इन्हें हम एक के ऊपर एक रख सकते हैं। इन सभी के बारे में हम विस्तार में आगे चलकर सीखेंगे, परंतु पहले हमें कुछ और बातें सीखनी हैं। अब यह जो ज्यामिति है ना, ये कहाँ से शुरू हुई? संपूर्ण ज्यामिति की शुरुआत एक बिंदु से ही तो हुई। सबसे पहले एक बिंदु आता है और उसके बाद ही उससे और आकृतियां बनाई जा सकती हैं। यह साधारण दिखने वाला छोटा सा बिंदु बहुत महत्वपूर्ण होता है। बिंदु को किसी भी क्षेत्र में कोई विशिष्ट स्थान प्रदर्शन करने के लिए प्रयोग किया जाता है, जैसे किसी रेखा के एक सिरे को प्रदर्शित करने के लिए या किसी वृत्त के केंद्र को दर्शाने के लिए इत्यादि। किंतु एक क्षेत्र में बिखरे हुए इन बिंदुओं का कुछ प्रयोग नहीं किया जा सकता जब तक हम इन्हें कोई नाम ना दें, क्योंकि अगर हम बोलेंगे कि इस बिंदु से उस बिंदु तक एक रेखा खींचो, तो कोई पूछ सकता है कि किस बिंदु से किस बिंदु तक। तो चलिए हम इन बिंदुओं का नामकरण कर देते हैं। इस बिंदु का नाम रखते हैं कुमुद। नहीं, कुमुद नहीं, कमल। अच्छा चलो कमल रख लेते हैं। इस बिंदु का नाम रखते हैं सलीम। सलीम नहीं, सलमा। लड़के का नाम रख लिया है ना, अब लड़की का नाम रखेंगे। ठीक है ठीक है, यह है कमल, यह है सलमा। अब इस बिंदु का नाम क्या रखें? गणेश? नहीं नहीं, गायत्री। नहीं, इस बिंदु का नाम हम रखते हैं बिंदुसार। और इस बिंदु का नाम रखते हैं चंद्रगुप्त मौर्य। अरे हम कहाँ उलझ गए इन नामों के चक्कर में। आगे बढ़ते हैं और इन बिंदुओं का नाम क, ख, ग, अ, ब, प, फ रख देते हैं। अब यदि हम एक बिंदु के बाद दूसरा बिंदु और उसके बाद तीसरा बिंदु, चौथा बिंदु, पांचवां, छठा, सातवां, आठवां, ऐसे कई बिंदु लगा दें तो हमें एक ऐसा आकार मिल जाएगा।
अनंत बिंदुओं की कतार जिसका न आदि है और न अंत, उसे हम रेखा कहते हैं। रेखा को असीमित दूरी तक दोनों दिशाओं में बढ़ाया जा सकता है। एक रेखा में दोनों ओर बने तीर के निशान असीमित विस्तार को प्रदर्शित करते हैं। अच्छा, अब हम इस अनंत रेखा पर दो बिंदु ढूंढ लेते हैं। यह हो गया हमारा पहला बिंदु, इसे हम नाम दे देते हैं क, और यह रहा हमारा दूसरा बिंदु, इसे हम नाम दे देते हैं ख। ये क और ख बिंदुओं के बीच में जो रेखा का हिस्सा है उसे हम रेखा खंड कहते हैं। इस वाले रेखा खंड को हम रेखा खंड क ख बोलेंगे, यानी यह एक अनंत रेखा का छोटा भाग है और इसे हम स्केल से नाप भी सकते हैं। चलो इस रेखाखंड क ख को स्केल से नाप कर देखते हैं। स्केल को रेखाखंड के पास सटाकर इस प्रकार रखना चाहिए कि बिंदु क स्केल के शून्य यानी ज़ीरो की सीध में रहे। अब आगे हमें देखना है कि बिंदु ख किस संख्या की सीध में है। यहाँ पर यह संख्या है चार सेंटीमीटर। तो रेखाखंड क ख की लंबाई हुई चार सेंटीमीटर। ठीक है, तो आपने देखा यह है बिंदु, यह हुई हमारी रेखा, यह हुआ रेखा खंड। और यदि रेखा खंड के एक सिरे को असीमित दूरी तक बढ़ा देते हैं तो हमें ऐसी आकृति मिल जाती है। इसे हम किरण कहते हैं। किरण का एक सिरा असीमित दूरी तक बढ़ाया जा सकता है। रेखाखंड के एक सिरे पर बना तीर का निशान इस बात को दर्शाता है कि वो किरण है। ज्यामिति बहुत दिलचस्प विषय है और इसे इस प्रकार से विस्तार में समझाना चाहिए। चलिए दोस्तों, अब हम बिंदु, रेखा और किरण नाम की तीन सखियों को लेकर ज्यामिति की अवधारणाओं को और आगे बढ़ाते हैं। अब हम सीखेंगे कोण के बारे में। यह है कोण। अरे भाई, कोण यानी कोना। यह देखिए कैसे दो किरणें मिलकर कोण बनाती हैं। इस बिंदु से एक किरण निकली और यह दूसरी किरण निकली, बन गया हमारा कोण। यह भी कोण है और यह भी कोण है। यह सब तरह-तरह के कोण हैं।
आप देखते हैं कि हमारे आसपास की चीज़ों में कोण कहाँ-कहाँ होते हैं। यह देखिए टेबल, इसका कोना भी तो एक कोण है। या ये श्यामपट्ट का कोना, यह भी कोण है। घर में चिमटा होता है ना, वो भी एक कोण है। अरे और ये दीवार पर लगी घड़ी में जो सुइयां घूम रही हैं ना, ये भी तो कोण ही बना रही हैं। अब हम देखते हैं कि यह कोण बनते कैसे हैं। यह है एक किरण और ये है दूसरी किरण। आपने देखा ना कि दोनों एक ही बिंदु में से निकल रही हैं। इन दोनों किरणों के बीच में जो छोटी सी जगह है, उससे जो छोटा सा कोण बनता है, उसे हम न्यून कोण कहते हैं। न्यून शब्द का अर्थ होता है छोटा। जिस कोण का छोटा मुंह खुला होता है वह न्यून कोण कहलाता है। इसके उदाहरण हैं चिमटा, बड़े छोटे का चिन्ह, हाथ की दो उंगलियों के बीच की जगह या मगरमच्छ का खुला हुआ मुंह। अब देखिए यह कोण खुलते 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 इस स्थान पर पहुंच गया है और उसकी एक किरण बिल्कुल सीधी खड़ी हो गई है। जब एक किरण दूसरी किरण के ऊपर बिल्कुल सीधी खड़ी हो तो उन दोनों के बीच जो कोण बनता है उसे समकोण कहते हैं। समकोण के कई उदाहरण आपको अपने आसपास मिल जाएंगे, जैसे आपकी पुस्तक का कोना, दीवार का कोना, दरवाजे का कोना इत्यादि। अब यदि यह दो किरणों में से एक किरण आगे बढ़ते बढ़ते समकोण बनाने वाली किरण से भी अधिक आगे निकल जाए तो इन दोनों किरणों के बीच बनने वाला कोण अधिक कोण कहलाएगा। उदाहरण के लिए घड़ी की सुइयां जब इस तरह से हों या घड़ी में जब बारह बीस या दस पच्चीस या नौ बज के दस मिनट हो रहे हों तो सुइयों के बीच जो कोण बनता है वो अधिक कोण कहलाता है। आपने शायद देखा होगा कि चिड़िया के छोटे-छोटे बच्चों को जब बहुत भूख लग रही होती है तो वो अपनी माँ से खाना लेने के लिए अपना मुंह अधिक कोण के रूप में खोल देते हैं। तो आप सब समझ गए ना कि समकोण से छोटे कोण को न्यून कोण और समकोण से बड़े कोण को अधिक कोण कहते हैं।
यह तो हुई कोण की बात। अब हम वृत्त संबंधित कुछ शब्दों को भी जान लेते हैं। याद है ना आपको वृत्त, गोलाकार वृत्त, जैसे एक सिक्का है, चाँद है, साइकिल का पहिया है। परंतु ये वृत्त बनता कैसे है? चलिए बाहर खेल के मैदान में चलते हैं और देखते हैं। अब मैदान में एक कील गाड़ देते हैं। फिर एक सुतली लेकर उसका एक सिरा एक कील से बाँध देते हैं और दूसरा सिरा एक डंडा लेकर उसके बीचों बीच बाँध लेते हैं। अच्छा, अब कील से बंधी सुतली खींचकर दूसरी तरफ़ बंधे डंडे को मैदान में गाड़ कर एक तरफ़ से घुमाते हुए निशान डालते चलते हैं। ऐसे। अरे, यह क्या बन गया? यह तो एक गोलाकार आकृति बन गई। जी हाँ, हमने एक वृत्त बना लिया। अब बताइए, हमें यदि अपनी कॉपी में वृत्त बनाना हो तो कैसे बनाएँगे? हाँ हाँ, चूड़ी से या ग्लास से, कटोरी से, इससे तो बना ही लेंगे। परंतु यदि हमें ठीक तरीके से वृत्त बनाना हो तो उसके लिए एक प्रकार चाहिए होगा। यह है हमारा प्रकार। प्रकार में पहले एक नोक वाली छोटी पेंसिल को कसा जाता है और फिर ठीक उसी तरह जैसे हमने खेल के मैदान में कील गाड़ी थी, वैसे ही हम प्रकार की नोक को कॉपी के पन्ने पर गाड़ देंगे। नोक को स्थिर रखेंगे और पेंसिल को पन्ने पर घुमाएँगे। बस बन गया हमारा वृत्त। वृत्त के ठीक बीचों बीच जहाँ प्रकार की नोक को रखा जाता है, उसे वृत्त का केंद्र कहते हैं। इस वृत्त का केंद्र बिंदु क है, ठीक है? अच्छा, अब वृत्त के केंद्र से वृत्त के घेरे पर स्थित किसी एक बिंदु को मिलाने वाले रेखाखंड को त्रिज्या कहते हैं। इस वृत्त में क ख वृत्त की त्रिज्या है और वृत्त पर स्थित दो बिंदुओं को मिलाने वाला रेखाखंड जो वृत्त के केंद्र से होकर जाता हो, उसे वृत्त का व्यास कहते हैं। इस वृत्त में रेखाखंड अ ब वृत्त का व्यास है। तो आप समझ गए ना? यह है वृत्त, यह है वृत्त का केंद्र, यह वृत्त की त्रिज्या है और यह वृत्त का व्यास है।
परिमाप और क्षेत्रफल। इस वीडियो में हम देखेंगे किसी भी आकृति या क्षेत्र के परिमाप की अवधारणा को समझाना, परिमाप का अनौपचारिक मापन सिखाना, किसी भी आकृति या क्षेत्र के क्षेत्रफल की अवधारणा को समझाना, क्षेत्रफल का अनौपचारिक मापन सिखाना, परिमाप और क्षेत्रफल में अंतर समझाना। चलिए अब इसे विस्तार में समझते हैं। जब बच्चे मापन की अवधारणा को अच्छी तरह से समझ जाएँ, उसके बाद ही परिमाप और फिर क्षेत्रफल की अवधारणा को सिखाना चाहिए। परिमाप समझना थोड़ा आसान है, इसलिए उसे पहले सिखा लेना चाहिए। परिमाप शब्द दो शब्दों से बना है, परि यानी सब ओर या चारों तरफ, और माप का अर्थ हुआ नाप। परिक्रमा तो आप सब जानते हैं ना, तो परिमाप का अर्थ हुआ चारों ओर का नाप। जब हमें किसी वस्तु या क्षेत्र की चारों ओर की लंबाई का मापन करना हो तो हमें परिमाप की अवधारणा का प्रयोग करना होता है। जैसे किसी मैदान के चारों ओर की लंबाई या घर के आँगन की या किसी बाग के चारों ओर बाड़ लगानी हो तो उसकी लंबाई को उसका परिमाप ही कहेंगे। इसे और अच्छी तरह से समझने के लिए हम बाहर चल के चौक से ज़मीन पर एक आयत बनाते हैं। मान लीजिए कि यह एक मैदान है और यह है इस मैदान का चौकीदार, जो इसकी चारों ओर गश्त लगाता रहता है। मान लेते हैं यह आयत छः मीटर लंबा और चार मीटर चौड़ा है, तो चौकीदार छः मीटर चलेगा, फिर चार मीटर, फिर छः मीटर और फिर चार मीटर। कितना हो गया? छः जमा चार जमा छः जमा चार बराबर बीस मीटर। तो इस मैदान का परिमाप हो गया बीस मीटर, यानी किसी आकृति की सब तरफ की लंबाई का जोड़ उसका परिमाप होता है। यह सिखाते समय बच्चों को साथ के साथ यह भी बता देना चाहिए कि मापन कई बार फुट में और इंचों में भी किया जाता है। अब फुट कितना होता है? फुट्टा देखा है ना आपने? तो यह फुट्टा एक फुट का होता है। इस एक फुट के फुट्टे में बारह इंच होते हैं। फुट का चिन्ह होता है यह और इंच का चिन्ह होता है यह।
वैसे आजकल सेंटीमीटर, मीटर और किलोमीटर जैसी इकाइयों का ही प्रयोग किया जाता है, परंतु कुछ पुरानी मापन की इकाइयों का ज्ञान भी होना चाहिए। तो आप समझ गए ना कि किसी भी क्षेत्र या आकृति का परिमाप उसके चारों ओर का कुल माप होता है। एक महत्वपूर्ण बात जो बच्चे अक्सर भूल जाते हैं, वह है संख्या की इकाई लिखना। उत्तर में प्राय यह लिखा मिलता है कि इस वर्ग या आयत का परिमाप 12 है। भाई 12 क्या है? 12 सेंटीमीटर है या 12 मीटर है या 12 फुट है? इन सब इकाइयों में अंतर बताना अति आवश्यक है, जिससे बच्चों के मस्तिष्क में इन इकाइयों के अनुमान की छवि बन जाए। परिमाप की अवधारणा का अच्छी तरह से अभ्यास कर लेने के बाद अब हम क्षेत्रफल की अवधारणा को समझते हैं। क्षेत्रफल। क्षेत्रफल समझने के लिए हम एक मेज पर अपनी पाठ्य पुस्तकों को लाइन से लगाते हैं और पूरी मेज़ को ढक देते हैं। इस मेज़ की सतह को ढकने के लिए हमें लगभग 12 पाठ्य पुस्तकों को प्रयोग करना पड़ा है, चार लंबाई में और तीन चौड़ाई में। अब हर बार जब हमें किसी चीज़ के अंदर के क्षेत्र को नापना होगा तो क्या हम इतनी सारी पुस्तकें लेकर चलेंगे? यह तो कोई बात न हुई। और पुस्तकें तो छोटे बड़े नाप की भी हो सकती हैं ना, इसलिए हम इन्हें किसी आकृति की सतह को नापने के लिए नहीं प्रयोग कर सकते। आपने फुट्टा या स्केल प्रयोग किया है ना, तो यहाँ पर भी हम उसका ही प्रयोग करेंगे। चलिए हम ब्लैक बोर्ड पर इस मेज़ की सतह का चित्र बनाते हैं। इस आकृति का हमने क्षेत्रफल निकालना सीखना है। हम पहले इसकी लंबाई को नापते हैं, स्केल से ही नाप लेते हैं। एक फुट, दो फुट, तीन फुट, चार फुट निशान लगा लेते हैं। ऐसे ही इसकी चौड़ाई में भी नाप कर निशान लगा लेते हैं। एक फुट, दो फुट, तीन फुट। अब इन निशानों से हम आयत के अंदर आड़ी और खड़ी लंबी लाइनें खींच देते हैं इस प्रकार से। ऐसा करने से इस आकृति को हम एक एक फुट के बराबर बराबर खानों में बांट देते हैं। ठीक है?
चलिए अब इन खानों को गिनते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। देखा आपने? इस मेज़ के आयत रूपी आकार के अंदर कितनी जगह है, उसे हम इन खानों को गिनकर पता कर सकते हैं। एक एक फुट के ये बारह खाने यह दर्शा रहे हैं कि इस मेज़ की सतह का क्षेत्रफल बारह खानों जितना है। अच्छा, अब एक बात पर गौर कीजिए। इस आयत की लंबाई कितनी है? चार फुट। और इसकी चौड़ाई कितनी है? तीन फुट। चार गुणा तीन बराबर क्या होता है? हाँ, बारह होता है ना? और हमारे पास इस आकृति के अंदर पूरे आने वाले खाने कितने हैं? बारह। इसी प्रकार से अब इस आकृति के खाने गिनिए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। लंबाई चार खाने और चौड़ाई दो खाने। चार गुणा दो बराबर आठ। और इस आकृति में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। नौ खाने हैं, तीन लंबाई में, तीन चौड़ाई में। तो तीन गुना तीन बराबर नौ। तो आप समझे ना कि परिमाप और क्षेत्रफल में क्या फ़र्क है? परिमाप एक आकृति के चारों ओर की लंबाई होती है और क्षेत्रफल उसके अंदर के क्षेत्र के माप को कहते हैं।
ज्यामिति, गतिविधि, बिंदु के रूप अनेक। इस गतिविधि की सहायता से बच्चे बड़े ही रोचक तरीके से बिंदु, रेखा, रेखाखंड और किरण की परिभाषा सीख जाते हैं। इस गतिविधि को करने के लिए कक्षा में से आठ बच्चों को आगे बुलाएँ। अब उनके साथ यह रोचक गतिविधि खेलना शुरू करें। यह गतिविधि इस तरह से कराई जाएगी। टीचर सेज, बिंदु बन जाओ। बिंदु बनने के लिए बच्चे अपने दोनों हाथों को मोड़कर सीने के पास ले आएँगे और गोल सिकोड़कर अलग-अलग खड़े हो जाएँगे जैसे वो एक अकेला बिंदु हो। इस तरह वे बिंदु की परिभाषा को प्रदर्शित करेंगे। इसके बाद बच्चों को अपनी जगह पर वापस जाने को कहें। अब कहें, टीचर सेज रेखा बन जाओ। यह निर्देश मिलते ही बच्चे रेखा बनने के लिए एक दूसरे का हाथ पकड़कर सीधे खड़े हो जाएँगे।
तो यह देखिए छोटे छोटे बिंदुओं से मिलकर बन गई एक रेखा। रेखा बनाते समय ध्यान रहे कि दोनों छोरों पर खड़े बच्चों को अपना बाहर की तरफ़ वाला हाथ सीधे फैलाना है। इस तरह हम यह दर्शाएँगे कि रेखा अनंत होती है। उसके बाद बोलें, टीचर सेज रेखा खंड आगे आओ। इसके बाद आठ में से चार बच्चे एक दूसरे का हाथ पकड़कर इस तरह से एक कदम आगे बढ़ेंगे। वे हाथ बाहर नहीं निकालेंगे क्योंकि वे रेखाखंड हैं। यानी यह एक बड़ी रेखा का एक हिस्सा या खंड है। वे सीधे खड़े रहेंगे। इसके बाद वे वापस लाइन में चले जाएँगे। बच्चे फिर से अपनी पहली स्थिति में खड़े हो जाएँगे। इसके बाद टीचर उन्हें किरण बनने को कहेंगे। टीचर सेज, किरण बन जाओ। किरण बनने के लिए बच्चे एक दूसरे का हाथ पकड़ेंगे। इसमें रेखा के एक छोर का बच्चा अपना एक हाथ सावधान की मुद्रा में रखेगा और दूसरा हाथ सीधा खोल देगा। दूसरे छोर का बच्चा अपना हाथ नीचे ही रखेगा। क्यों? क्योंकि किरण केवल एक तरफ़ से ही अनंत दूरी तक जाती हैं। टीचर्स, अब इस गतिविधि को तेज़ी से कराएँ। बच्चों से जल्दी जल्दी बिंदु, रेखा, रेखाखंड और किरण बनने को कहें। इसमें बच्चों को बहुत मज़ा आता है।
ओके बच्चों, बाय बाय बाय। बच्चों, अब मैं जाती हूँ, कल फिर मिलने आती हूँ। इंग्लिश में अब होंगी बातें, मैथ सीखेंगे हँसते गाते। पहेली किस्से और कहानी सुनना अब तो मेरी जुबानी। बात बड़ी है सीधी सीधी, मैं हूँ आपकी संपर्क दीदी। Sampark foundation. Sampark foundation.